नमस्कार, स्वागत है आपका Reporter Post में। आज हमारे साथ बात करने के लिए प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष और झारखंड के कद्दावर नेता बंधु तिर्की जी हैं। आज कुछ नियोजन नीति पर कुछ बातें हो।
पार्टी स्थानीय नियोजन नीति के संबंध में जो राज्य सरकार के द्वारा जो नियम बन, बनाए गए हैं, उस नियम में जो माननीय उच्च न्यायालय उसमें आ, उसको आपका टर्न डाउन कर दिया है, उसको उसको खारिज कर खारिज किया है। तब है कि कुछ विसंगतियाँ हैं, लेकिन यहाँ के युवक युवकों के लिए, बेरोजगारों के लिए हर हालात में राज्य सरकार को इसको एक चुनौती के रूप में सबसे बड़ा मुद्दा है। इसको पूरे यहाँ के जो कानूनविद हैं, जानकार लोग हैं, उनके साथ मिलकर के यहाँ पर आदिवासी मूलवासियों के हित में ये नियोजन नीति को अविलंब अमली जमा पहनाना चाहिए और इसके ज़रूरत पड़े तो विशेष सत्र बुला करके इसको ये करना चाहिए। हाँ, कहीं कहीं कमी बना रहा है। पूर्व की सरकार के द्वारा बहुत सारा उलझा दिया गया था ये सब चीज़ों में और अभी ये सरकार को करने में बहुत मशक्क़त करना पड़ रहा था, थोड़ी बहुत कहीं कमी हुई होंगी। माननीय उच्च न्यायालय ने इस पर खारिज किया है, लेकिन इस बार दोबारा जब बने तो पूरे चीज़ों को ठोक ठठा के पुख्ता तरीके से ये नियोजन नीति बने और यहाँ के हमारे जो छात्र छात्राओं को जो विगत राज बनने के बाद से ही उनको एक सा आ, उनको एक तरफ से कहा जाए कि उनके साथ जो नुकसान हुआ है, एज उनका क्रॉस होते जा रहा है, पूरा एज लैप्स होते जा रहा है, तो ये तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उनको एज का भी उनको ये देते हुए, छूट देते हुए कैसा कानून बने जो यहाँ के आदिवासी मूलवासी लोगों को ये उसको इसका लाभ ले सके। आपका झारखंड जब कर्मचारी चयन आयोग का मामला हो, झारखंड लोक सेवा आयोग का मामला हो, एक तो एग्जाम्स वगैरह परीक्षाएँ वगैरह समय पर नहीं होने के कारण हमारे यहाँ के छात्र छात्राओं को काफ़ी नुकसान है। इसलिए छात्र छात्रा बहुत बहुत उदासीनता देखी जा रही है। इस सरकार से उम्मीद है, गठबंधन की सरकार है और ये सरकार यहाँ के आदिवासी मूलवासियों के लिए ही बनी है, इसलिए निश्चित रूप से इन लोगों को, सरकार को अब चाहिए कि इस पर सारे काम को ये करते हुए इस काम को प्रमुखता से दे करके इस नियम को बनाए। साथ में मैं इतना कहूँगा कि जो हमारे दूसरे प्रदेश से प्रवासी लोग आए उनको भी यहाँ के लोगों के लिए बड़ा दिल दिखाने की ज़रूरत है। छोटे मोटे चीज़ों में कोर्ट कचहरी में भेज करके उलझन में ना करें, पूरा चीज़ों को समझे वो लोग, सहयोग करें इन लोगों को भी और यहाँ के लोगों के लिए सोचें जिसके लिए राज बना है, अवसर निश्चित रूप से यहाँ पर मिलना चाहिए और इसमें सभी लोगों का सहयोग होना चाहिए। इसमें इसमें किसी तरह का इसमें आपसी मतभेद ना रख करके लोगों को अब देखते हैं कि कुछ कुछ बात हो जाता है तो आपका ये लोग तुरंत में कोर्ट कचहरी में जा कर के मामला को विरोधाभास बनाने का प्रयास, इसलिए मैंने कहा कि इन लोगों को बड़ा दिल दिखाने की आवश्यकता है।
नहीं लगता दादा कि जो भी कोर्ट कचहरी की जो बातें आपने कही तो कहीं ना कहीं चाहे ब्यूरोक्रेसी जो, क्योंकि जो नियम कायदे कानून जो भी बनाते हैं वो ब्यूरोक्रेसी का काम है। ब्यूरोक्रेसी में कहीं ना कहीं एक लूप हॉल छोड़ा जा रहा है कि ताकि ये मामला उलझे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये तमाम चीज़ ऐसी भी चीज़ें इसको इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन राजनीतिक हैं, राजनीतिक हम लोग हर एक पाँच साल के बाद में चुनाव में जाते हैं। सरकार है, सरकार को ये सब चीज़ों को देखना है, बारीकी से देखना है और किसी भी हालात में इसका निदान निकालने की ज़रूरत है।
आज कैबिनेट की बैठक है, प्रदेश अध्यक्ष आपके उन्होंने घोषणा कर रखी थी कि जल्द से जल्द जो है, और एक बात और उन्होंने कही थी कि पहली जो कैबिनेट की बैठक होगी उसमें जो है नियोजन नीति लाने के लिए हम लोग सरकार पे दबाव बनाएंगे। तो क्या माना जाए कि
जल्द से जल्द करें और ज़रूरत होगी तो विशेष सत्र भी बुला करके इसको आपको इस कानून को अमली जमा पहनाने की ज़रूरत है।
कब तक आखिर युवाओं का भविष्य,
ये सरकार को कैबिनेट में जो शामिल हैं उनको, राज्य सरकार को, माननीय मुख्यमंत्री जी को, इनको पूरे ही लोगों को ध्यान देने, चूँकि बहुत बड़ा युवाओं के लिए, उनका लिए बहुत बड़ा ये ज्वलंत इशू है। अब इसको आप बहुत ज़्यादा इसको रोक के नहीं रख सकते हैं, इसलिए इस पर आपको विचार तो करना चाहिए, तो सरकार को इसको विचार करनी चाहिए।
कहीं ना कहीं युवाओं की बात है अगर दादा, तो युवाओं का उम्र तो घटता ही जा रहा है।
इसीलिए मैंने कहा नहीं तो एज में भी छूट देने की ज़रूरत है, सात साल पाँच साल का सरकार को जो विचार करना चाहिए उसको दिया जाना चाहिए।
अगर मान लिया बने रहिए Reporter Post के साथ। मैं आशुतोष कुमार।
आगे ना बढ़िया।